हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे Elliott wave Nifty YouTube channel पर। आज इस वीडियो पे हम Nifty और bank nifty का टू आवर्स का चार्ट को पहले देखेंगे और उसके बाद जैसे कि आप लोगों का रिक्वेस्ट था, मैं वन मिनट या थ्री मिनट्स का चार्ट पे लाइव दिखाऊंगा कि कैसे आप पिछले दिन का जो राइज है उसको आप ट्रेड कर सकते थे और आने वाले समय पर भी आपको कैसे ट्रेड करना चाहिए as per Elliott wave theory, वो सब कुछ मैं दिखाऊंगा आज इस वीडियो पर लाइव। और उसके बाद थर्ड पार्ट जो होगा इस वीडियो का, उस पार्ट पे मैं आपको ये दिखाऊंगा कि ये यूएस मार्केट जो है, जो मुझे लग रहा है कि बहुत ही क्रूशियल जोन पे है, तो उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे और उसके साथ साथ हम यूएसडी आईएनआर और ऑप्शन चेन का डाटा का भी एनालिसिस करेंगे ताकि मैं आपको एक कंप्लीट और कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस दे सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं। Normally as per Elliott wave theory market ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच सब पे आगे बढ़ते हैं, जिसके अंदर first wave, third wave and fifth wave होते हैं आपका मेन ट्रेंड। इसके अंदर नॉर्मली पांच सब वेव रहते हैं जो आपको इधर क्लियरली आई थिंक दिख भी रहा होगा। एंड ये second wave and fourth wave के अंदर नॉर्मली आपका तीन सब वेव रहते हैं ए बी सी। लेकिन जब मार्केट बहुत देर तक ऐसा कर करते रहते हैं तो उसको हम क्या करते हैं, पहले ए बी सी मिलाकर W, सेकंड ए बी सी मिलाकर एक्स, थर्ड ए बी सी मिलाकर वाई, फिर जो ए बी सी मिलाकर X and then last A B C मिलाकर जेड, ऐसा हम नाम देते जाते हैं, ठीक है। तो इधर जो भी ये हो रहे हैं, इधर इसको मैं W X Y X Z मैं ये मार्क कर चुका हूँ और इधर जो है अभी इसके अंदर चलते हैं और ये देखने का कोशिश करते हैं कि मार्केट अभी जो टू आवर्स के चार्ट पे क्या कर सकते हैं। जैसे कि इधर मैं बड़ा टाइम फ्रेम का फोर्थ मार्क कर चुका हूँ, जिसके अंदर ये W X Y X Z जो है ये जेड वेव अभी हो रहे हैं जो मुझे लग रहे थे। तो इधर से हमारा प्रेडिक्शन था कि मार्केट नीचे आएगा, इधर से ट्रायंगल बना है तब भी प्रेडिक्शन था नीचे आएगा, ये सब तो सही हो गया। अब इधर जो है इधर से एक लास्ट लेग जो मुझे लग रहा है कि बाकी हो सकते हैं, एक और फॉल दे सकते हैं, इस बॉटम को तोड़ सकते हैं एंड देन जो होगा ये जेड या जो भी वेव है ये करेक्टिव वेव एक्चुअली इधर खत्म होगा, उसके बाद ये इधर से ऊपर तक जाने का कोशिश करेगा। लेकिन उसके लिए क्या एक वेव बाकी है या अभी जो है मार्केट इतना ऊपर चले जाने के बाद हमारा जो भी प्रेडिक्शन था वो एक्चुअली अब नहीं है, मतलब इधर से मार्केट अभी बहुत ऊपर तक जाने का कोशिश करेगा, वो हम इस वीडियो पे देखने का कोशिश करेंगे। अब नॉर्मली ये जेड वेव के अंदर जैसे मैंने बोला ए बी सी तीन सब वेव रहते हैं, तो इसको मैं ए, इसको बी एंड इसको इधर तक एक्चुअली सी मार्क करना चाहता हूँ। तो ये ए बी सी इधर हो रहे हैं और मुझे लग रहा है सी के अंदर पांच सब वेव होते हैं, तो ये एक दो तीन चार, ये पांच सब वेव एक्चुअली मेरा एक्सपेक्टेशन था ये जो फॉल हो रहा था इसके साथ साथ ये अपना जो फिफ्थ वेव है ये कंप्लीट कर देगा, ठीक है। लेकिन एक्चुअली ये इधर ना आकर थोड़ा ऊपर चला गया और उसके भी हम एक डिस्कशन करेंगे क्या हो सकते हैं। देखिए सी के अंदर पांच सब वेव इधर अगर कंप्लीट हो जाना पड़ेगा तो ए के अंदर जब पांच सब वेव मैंने मार्क किया था तो मैं आप लोग को एक चीज़ बोला था, ये जो थर्ड वेव है इससे नीचे ये फिफ्थ नहीं है, जहाँ पर मैं ये वाला फाइव मार्क कर रहा हूँ, तो ये वन टू थ्री फोर है, तो ये फाइव जो है ये थ्री से नीचे नहीं आया। तो ये मेरे लिए क्या है, ये मेरे लिए जो मुझे लग रहा था ए वेव हो गया, फिर ये जो बी वेव है उसके अंदर तीन सब वेव होते हैं, ए बी सी हो गया, ये बी वेव जो मैंने इधर मार्क कर चुका था पहले, तो ये बी वेव ठीक है। फिर अभी ये सी वेव जो होगा उसके अंदर भी ऐसे ट्रंकेटेड होना पड़ेगा, ये एक दो ये तीन हो गया, तीन ये जो थर्ड वेव तो उसके बाद ये फोर्थ एंड then ये फिफ्थ के लिए नीचे आना पड़ेगा। लेकिन ये अगर फिफ्थ इधर ही कंप्लीट हो गए हैं, जो हमारा एक्सपेक्टेशन नहीं था, क्योंकि हम इसको थ्री मिनट का चार्ट पर जाकर भी देखे थे कि ये एक्चुअली इधर तक मुझे जो लग रहा था ये एक दो ये तीन कंप्लीट कर रहे हैं, तो इसके बाद ये फोर फाइव ना होकर मुझे नहीं लग रहा कि ये कंप्लीट हो सकते हैं। तो जो मुझे चांस ज़्यादा लग रहा है कि इधर एक्चुअली अगर आप देखें तो ये फोर्थ वेव अभी कंप्लीट नहीं है, ये ए बी सी फिर ए बी सी तीन वेव पे आए हैं, फिर ए बी सी फिर ए बी सी फिर ए बी सी, ऐसा कर करके एक ट्रायंगल बनाने का कोशिश कर सकते हैं, फिर ये जाकर नीचे जाएगा। ये एक पॉसिबिलिटी हो सकता है जो मुझे अभी के लिए लग रहे हैं। तो ये ट्रायंगल के अंदर नॉर्मली सब वेव जो होते हैं उसको हम actually three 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 वाला सब वेव पे डिवाइड करते हैं। और इधर मैं जब तीन मिनट का चार्ट पे दिखाऊंगा तो इसको भी डिस्कशन कर दूंगा अभी फिर से एक बार। लेकिन अभी के लिए जो मुझे लग रहा है ये ए बी सी मिलाकर जो हमारा प्रेडिक्शन था इधर तक गया, इसके बाद इधर से फॉल होगा, वो फॉल हुआ। और उसके बाद ये जो जगह है इसके बाद ये मैं बोल रहा था ये वन टू ये थ्री, थ्री के अंदर पाँच सब एक दो तीन चार पाँच हो रहे हैं। तो ये अगर इधर से फोर फाइव कंप्लीट नहीं किया तो जो हो सकते हैं ये, ये वन टू थ्री नहीं, ये ए बी सी हो गए। अब ये ए बी सी जो हो गया उसके बाद क्या होगा, ये ऊपर ही जाएगा, क्योंकि ये ए बी सी मिलाकर अगर हमारा जो ट्रायंगल के अंदर ए बना तो ये ए बी सी मिलाकर बी बना रहे हैं, फिर ये सी बनाने के लिए ऊपर जाएगा, फिर ये डी, फिर ये ई बनाएगा और उसके बाद एक फॉल देगा। तो इस हिसाब से आइदर मंडे को या फिर ट्यूसडे को ये फॉल होना चाहिए, या फिर दूसरा अगर कोई बोलना चाहे तो ये ऐसे भी बोल सकते हैं ए बी सी के बाद भी ये फॉल दे सकते हैं। तो ये कौन सा चांस ज़्यादा है वो मैं आपको बताता हूँ। अभी उसके लिए मैं bank nifty पर जाकर दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो ये bank nifty का जो चार्ट है ये एक्चुअली nifty की तरह इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं हुआ। ये पाँच सौ पे ए बना, फिर ए बी सी मिलाकर ये बी बना एंड then जो है सी के अंदर ये एक दो तीन चार पाँच बना। ये अभी तक तो ठीक है, लेकिन अगर nifty पे ये ऐसा होगा कि nifty पे एक फॉल एक लेग बाकी है नीचे की तरफ, तो bank nifty इतना बड़ा टाइम फ्रेम पे ऐसा नहीं करेगा कि ऊपर चला जाएगा। तो ये bank nifty और nifty दोनों एक साथ चलते हैं, तो जो हो सकते हैं इधर से आपको ऐसा एक जो ड्रॉ करना पड़ेगा। तो इसी हिसाब से ये आपका A B C D and ये आपका ई हो रहे हैं। तो इसके बाद इधर से मार्केट एक फटाक से फॉल दे सकते हैं जो आइदर मंडे को ही देने वाला है या फिर आपका ट्यूसडे को देना पड़ेगा। तो उसके बाद जो होगा तो ये थ्री इधर तक हो गया, ये फोर जो है ये फोर इधर हो जाएगा एंड then ये जो फाइव है वो एक्चुअली इधर हो जाएगा, जो फाइव को मैं इधर मार्क कर रहा था। अब इस फाइव को मैं इधर मार्क ना करके अभी क्यों बोल रहा हूँ कि ये फोर के अंदर बी है, उसके पीछे कारण है, उसको मैं थोड़ा छोटा टाइम फ्रेम पे ले जाता हूँ फिर दिखाता हूँ। ये जो फाइव वेव है मतलब ये वाला जो फिफ्थ है, इस फिफ्थ के अंदर पांच सब वेव होना चाहिए। तो पहले मुझे जो लग रहा था ये वन टू थ्री फोर फाइव हो गया, तो इसीलिए ये फिफ्थ इधर कंप्लीट हो गया। तो इसीलिए ये bank nifty पे मुझे लग रहा था ये जो फॉल था ये कंप्लीट हो चुके हैं और इसके बाद ये ऊपर जाने का तैयारी कर रहे हैं, ये मुझे अभी के लिए लग रहा था। लेकिन मैंने जब इसके अंदर थोड़ा इस जगह पे जूम इन करने का कोशिश किया तो देखा इस जो वेव है इससे ये वाला जो जगह ये थोड़ा ऊपर चले गए हैं।
तो ये ऐसा तो नहीं हो सकता कि ये वन है, टू वन से ऊपर ही गया, फिर ऐसा थ्री बन रहे हैं, फोर फाइव ऐसा नहीं होता, ये one two three four five ऐसे बनते हैं। तो इस हिसाब से ये एक्चुअली पांच सब इधर हुआ नहीं, जो मुझे लग रहे हैं कि ये जो है ये फोर्थ के अंदर एक्चुअली ये ए बी सी इधर तक हुए हैं और उसके बाद जो है ये इधर से अगर तीन सब वेव है ए बी सी, तो ये एक्चुअली फोर के अंदर ए है, ये फोर के अंदर बी है, देन ये जो है फोर के अंदर सी, फोर के अंदर डी एंड फोर के अंदर ई है, ठीक है। तो एक्चुअली फोर्थ जो होगा वो इधर कंप्लीट होगा, ये एक ट्रायंगल बना सकते हैं, उसके बाद एक लास्ट लेग का फॉल बाकी है, ये मुझे अभी के लिए लग रहे हैं, ठीक है, जो एक्चुअली फिफ्थ के लिए नीचे आने का प्रयास करेगा, अभी के लिए मुझे यही लग रहे हैं। और अगर bank nifty इधर से अगर नीचे आए तो ऑब्वियसली nifty भी ऐसे तो नहीं होगा, nifty उल्टी तरफ चला जाएगा। तो मुझे इसलिए लग रहा है ये bank nifty पे अगर जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपको एक्चुअली ई ओ बी जो मतलब ट्रायंगल के अंदर A B C D E ये पांच सब नॉर्मली रहते हैं, तो जो हो सकते हैं इधर से market नॉर्मली ये नीचे आ सकते हैं अगर ये सी वेव को ना तोड़े हैं तो। अगर कोई गैप अप खोल गया, ऐसा कुछ हो गया, तो ये वाला जो फॉल है ये मुझे ट्रायंगल वाला जो सिनेरियो है ये मुझे बदलना पड़ेगा, तो तब जाकर कोई दूसरा व्यू देना पड़ेगा। लेकिन अभी मुझे जो लग रहा है ये तब तक के लिए ट्रायंगल बन सकता है, ये एक बहुत अच्छा खासा पॉसिबिलिटी है। और bank nifty पे अगर ये नीचे आए तो nifty पे भी तब क्या होगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। nifty पे क्या तब ऐसा हो सकता है कि इधर से जो है जो मुझे अभी के लिए लग रहा है ये ए बी सी मिलाकर nifty पे जो है ए, ये बी, ये सी हो रहा है, फिर ये डी बनेगा, फिर ये ई बनेगा, तो इतना समय nifty शायद नहीं लेगा या फिर नहीं ले, नहीं ले पाएगा। तो ये ए बी सी जो है ये सी ए से ऊपर नहीं गया या फिर थोड़ा ऊपर भी चला गया, तो ए बी सी खत्म करने के बाद ही नीचे चला आएगा, इधर ही फोर्थ वेव कंप्लीट कर देगा, क्योंकि ट्रायंगल जो होते हैं ये बनने के लिए जितना समय लगते हैं उसका बहुत कम, मतलब आधे या वन थर्ड समय पे ही एक्चुअली उसका बाद का जो फॉल होते हैं वो कंप्लीट हो ही जाते हैं। तो bank nifty पे जो है इतना सारा फॉल होगा तो nifty जो है वो उल्टी तरफ ये बनाने के लिए जा रहा होगा या ऐसा न्यूट्रल बना रहा होगा, कुछ पैटर्न ऐसा नॉर्मली नहीं होगा जो मुझे लग रहा है। तो इसलिए मेरा मानना ये है कि bank nifty जो है उधर से एक फॉल अगर दे सकते हैं तो nifty पे भी फॉल आएगा, या फिर bank nifty पे अगर जैसे मैं दिखा रहा था ये जो सी वेव से ऊपर अगर ये ई वेव जो मैं मार्क कर रहा था ये अगर चला गया, ऐसा कुछ हो गया, मतलब ऐसा सिनेरियो आ गया, तो तब bank nifty पे ट्रायंगल वाला पैटर्न नहीं रहेगा। कल अगर सुबह पे ऐसा कुछ हो गया तो देन क्या होगा, देन ये जो nifty है ये ए बी के बाद ये सी बनाने के लिए ऊपर चला गया, देन ये इधर से नीचे आ सकती है, एक पॉसिबिलिटी जो मुझे लग रहे हैं। और ऑल्टरनेट काउंट आप देखना चाहे तो जो मैं बोल रहा था ये वन टू थ्री फोर ये फाइव इधर ही कंप्लीट हो चुके हैं, जो मुझे उतना खास नहीं लग रहा। अब देखिए फाइव जो इधर अगर कंप्लीट हो गए हैं, सी के अंदर फाइव जो मैं बोल रहा था ये वाला सी के अंदर फाइव जो है इधर अगर कंप्लीट हो गए हैं तो जो हो सकते हैं मुझे लग रहे हैं थोड़ा ये ऑड पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ए पे भी जो फाइव वेव है ये भी एक्चुअली ट्रंकेटेड। अब ट्रंकेशन का मतलब है एक्चुअली फेलियर, तो इधर भी फिफ्थ वेव फेलियर, इधर भी फिफ्थ वेव फेलियर, नॉर्मली ऐसा नहीं होता। इसलिए मेरा एक्सपेक्टेशन है अभी मंडे या ट्यूसडे के अंदर एक फॉल इधर से आए, चाहे ये ए बी सी बनाने के बाद आए या फिर एक ऐसा करके एक ट्रायंगल बनाने के बाद भी आए, चाहे वो nifty हो या bank nifty हो, दोनों पे ही मेरा एक्सपेक्टेशन स्पेशली nifty पे कि ये जो है थोड़ा एक फॉल देने का कोशिश करेगा। अभी भी एक लेग बाकी है, लेकिन वो एक लेग मतलब एक ही लेग है, ठीक है, ऐसा ये दो तीन लेग की बात मैं नहीं कर रहा हूँ।
तो अभी चलिए ये छोटा टाइम फ्रेम पर चलते हैं, जैसे कि एक मिनट और थ्री मिनट, और इंट्राडे जो सेटअप है उसको कैसे आप ट्रेड कर सकते थे वो मैं दिखाने का कोशिश करता हूँ, वो भी लाइव। जैसे कि इसका पिछले दिन मैं आप लोगों को बोल रहा था, इधर से जो एक ट्रायंगल का फोर्थ वेव हो गया, ये फिफ्थ के लिए जो है नीचे आने का कोशिश कर रहे हैं, ये वन टू, ये थ्री फोर, ये फाइव के लिए नीचे आने का कोशिश कर रहे हैं, मैं आप लोगों को बोल रहा था, राइट। तो मैं आप लोगों को बोल रहा था ना कि इधर तक ही जो है इस थ्री से नीचे आए तो बुक कर लीजिए, क्योंकि ये फाइव जो है कभी कभी जब ये है ट्रांकेटेड बन जाते हैं, जैसे कि मैं अभी टू आवर्स का चार्ट पे अभी दिखाया तो ये फाइव है ट्रांकेटेड बन जाता है, इसलिए आपको नहीं लेना चाहिए। और दूसरा एक कारण है ये ऑप्शंस, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोगों में से ज़्यादा से ज़्यादातर जो भी लोग हैं वो एक्चुअली ऑप्शंस का बाइंग करते हैं, राइट, कैपिटल कम है, तो क्या करना चाहिए, ये वन टू के बाद थ्री जो है ये आपका Elliott Wave के वाइज ये किंग वेव है, ये सबसे बड़ा बनते हैं। फिर जो है ये एक्चुअली फोर्थ वेव और फिर ये फिफ्थ वेव ऐसा होते हैं, नॉर्मली ऐसा होते हैं। थर्ड वेव एक्सटेंड कर जाते हैं और वन और फाइव जो है ये आपस में इक्वल ही बन जाते हैं, ठीक है। तो इसी हिसाब से अगर आप देखें तो एक्चुअली आपका जो ऑप्शंस होते हैं, जो लोग बायर्स है स्पेशली वीकली ऑप्शन का जो बाइंग करते हैं वो एक्चुअली ये वन टू ये जो थ्री होता है ना, थ्री पे ऑप्शन का भी जो प्राइस चार्ट होते हैं वो वन टू के बाद ऐसा थ्री हो जाते हैं, उस पर भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन ये जब फोर्थ के लिए ऊपर चला जाएगा ये ऑप्शन जो का थोड़ा ज़्यादा ऊपर चले जाते हैं। एंड फिफ्थ पे जब ये नीचे आने का कोशिश करेगा, ये थर्ड से नीचे आ भी गए, ये ऑप्शन का प्राइस ऐसा हो जाते हैं। तो इसीलिए इधर से सपोज कि आप दस पे बाई किए थे ऑप्शन, इधर जो है था ये हो गया था छब्बीस, इधर चला गया था सोलह पे, जब ये फोर्थ पे बना रहा था तब ये सोलह पे चला जाते हैं। एंड फिर जो होते हैं इधर से नीचे जब चले जाते हैं ये फिफ्थ के लिए इधर से, तब क्या होता है आपका सोलह से मैक्सिमम बीस तक आते हैं, फिर ये छब्बीस तक नहीं आते, मतलब ऑप्शन का जो प्राइस है वो बढ़ के छब्बीस तक नहीं आते। तो आपको एक्चुअली बुक इधर ही कर लेना चाहिए, इस फोर्थ वेव और ये फिफ्थ वेव का अपेक्षा नहीं करना चाहिए। अगर आप स्पेशली इतना छोटा टाइम फ्रेम पे कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ आपको दिमाग पे रख के ट्रेड करना चाहिए। किसी भी हालत पे आप कोई दूसरा वे पे अगर ट्रेड करेंगे तो मुझे नहीं लग रहा कि this will be the best thing, okay. तो अभी हम आ गए nifty का वन मिनट का चार्ट पे। इधर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसको जो मतलब पिछले दिन का राइज है उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे, कहाँ हो सकता था हमारा पोजीशन, कहाँ हो सकता था हमारा एग्जिट, और कितना पॉइंट जो है हम लॉजिकली देखेंगे कि कैप्चर कर सकते थे। तो चलिए शुरू करते हैं। इधर से जो जब मार्केट शुरू हो गया तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ये शुरू पे ही पोजीशन लेने का कोशिश करते हैं। ओबियसली ये बहुत ही गलत अप्रोच है, क्योंकि मार्केट पे तीन चीज़ काम करते हैं, प्राइस, उसके साथ पैटर्न और टाइम। तो प्राइस आपको तो देखना पड़ेगा, उसके साथ आइदर पैटर्न या टाइम, ये तीन चीज़ मिलाकर ही एक्चुअली Elliott Wave चलते हैं। आपको अगर लग रहा है वो काम कर रहे हैं तो ठीक है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं मे बी, बट एक्चुअली आपको ये प्राइस, पैटर्न एंड टाइम, ये तीन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना चाहिए। और प्राइस तो आपको इधर क्लियरली दिख भी रहा है, उसके साथ साथ दो चीज़ हो सकती है, पैटर्न एंड टाइम। तो पैटर्न का मतलब होते हैं कि जो Elliott Wave के साथ पैटर्न आते हैं, जैसे कि ending diagonal, leading diagonal, triangle, ये सब जो भी पैटर्न आते हैं ये सब हो गया आपका पैटर्न। और दूसरा चीज़ जो होते हैं प्राइस के साथ वो होते हैं टाइम। ये टाइम जो होते हैं इसके लिए बहुत सारे लोग को मैंने देखा है कि हाफ टाइम साइकिल इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे लोग गैंट जो एस्ट्रो गैंट वाला थ्योरी वो इस्तेमाल करते हैं। मैं बोलूँगा कि टाइम के लिए सबसे जो बेहतर जो एक्चुअली Elliott Wave के साथ ही आते हैं वो होते हैं फिबोनाची टाइम साइकिल, जो मैं पिछले दिन का जो वीडियो था डाउ पे उधर मैं आपको दिखा चुका था। तो मैं यही बोलूँगा कि आप लोगों को ये फिबोनाची जो टाइम साइकिल वही एक्चुअली Elliott Wave के साथ आते हैं। बाकी जो चीज़ आप एक्स्ट्रा यूज़ कर रहे हैं वो एक्चुअली एक अलग चीज़ है, वो Elliott Wave के साथ नहीं आते। जैसे कि हार्स्ट टाइम साइकिल ये नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास तैयार हुआ था, लेकिन एक्चुअली नाइनटीन थर्टीज़ के आसपास ही Elliott Wave चल रहे हैं। तो आपको अगर लग रहा है कि हार्स्ट टाइम को साइकिल को छोड़कर Elliott Wave सही नहीं है तो मुझे लग रहा है वो गलत है। हाँ, लेकिन आप कोई भी इंडिकेटर चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं, वो कोई इशू नहीं। बट एक्चुअली जो है Elliott Wave काम करते हैं प्राइस पैटर्न टाइम। पैटर्न तो आपको जो Elliott Wave के साथ आते हैं और टाइम के लिए मैं फिबोनाची टाइम का इस्तेमाल करता हूँ। तो अभी चलिए इधर देखते हैं, ये प्राइस तो दिख रहे हैं हम सबको, अभी ये कौन से पैटर्न या कौन से टाइम पे चल रहे हैं वो हम देखने का कोशिश करते हैं। इधर जो भी ये ऊपर जा रहा है, इधर मुझे कुछ खास पैटर्न नहीं दिखा, कोई ट्रायंगल कोई भी पैटर्न वन टू थ्री फोर फाइव अभी तक मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा क्या हो रहे हैं। तो इसको मैं ऐसा देखूंगा नहीं, तो मैं इसको बस एक स्पीड बढ़ा देता हूँ और आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ कि इधर कौन सी वे पे ये चल रहे हैं। तो इधर तक मुझे तो खास ये बस एक फ्लैट लग रहे हैं, तो वो भी कुछ खास नहीं है। किसका फ्लैट है, थर्ड का फ्लैट है या उसके बाद मतलब थर्ड के बाद फोर्थ का फ्लैट है ये, या फिर ये आपका सेकंड का फ्लैट है, मुझे पता भी नहीं। तो अभी तक मैं थोड़ा कॉन्फ्यूज हूँ। ये पिछला दिन जो राइस था ये अगर वन है, ये टू है, तो ये क्या थ्री इधर फोर हो रहे हैं, I am not sure. तो अभी तक जो हो रहे हैं वो क्या है, अभी तक मुझे ऐसा कोई खास पैटर्न नहीं देखा जिसके बाद मैं बोल सकूँ कि इसके बाद ही आपको एंट्री भी लेना चाहिए था। ऐसा कोई चीज़ अभी तक तो मुझे नहीं देखा। ये जा रहे हैं जा रहे हैं, तो अभी तक जो एक चीज़ मुझे दिखा अभी तक, जब ये बारह बज गए तो बारह बजे के आसपास एक चीज़ जो मुझे दिखा वो ये है कि इधर से जितना शार्पली मार्केट चल रहा था, ये दस पंद्रह मिनट हो जाने के बाद nine thirty five thirty six के बाद से ये क्या कर रहे हैं, एक ही जगह पे मार्केट से घूम रहे हैं। अब जब मार्केट एक ही जगह पे घूम सकते हैं तो दो चीज़ बनाएगा, आइदर ये एक ट्रायंगल बनाएगा या फिर ये कोई फ्लैट बना रहा है। ये दो ही हो सकते हैं नॉर्मली अगर आप देखें तो। तो इधर इन दोनों में से कौन हो सकते हैं, लेकिन ट्रायंगल के लिए कुछ ऐसा बनना पड़ेगा, एक ही जगह के अंदर ऐसा होना चाहिए, और फ्लैट के लिए ऐसा ऐसा कर सकते हैं। लेकिन इधर ये तो ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो ऊपर की तरफ जब स्लैंटिंग होते हैं तो हो सकते हैं जो ये मेरे लिए एक डायगोनल ट्रायंगल जैसा कोई पैटर्न बना सकते हैं। डायगोनल जो होते हैं उसको एक्चुअली ट्रायंगल ही बोला जाता है, डायगोनल ट्रायंगल। तो ये मेरे लिए एक डायगोनल ट्रायंगल ही है और इसके बाद जो हो सकते हैं वो मेरे लिए फॉल हो सकते हैं। डायगोनल ट्रायंगल अगर ये है तो इसके लिए मैं पांच सब जो होते हैं डायगोनल ट्रायंगल के लिए वो मैं दिखा देता हूँ। तो इधर आपको क्लियरली दिख रहा है ये वन टू थ्री फोर फाइव हो रहे हैं, तो ये किसी ना किसी एक पैटर्न का एक एंडिंग फॉर्मेशन पे आ रहे हैं, मतलब इतना राइस के बाद आ रहे हैं, तो एक राइस का जो मूवमेंट है उसको ये खत्म करने का कोशिश कर रहा है। इधर ऑलरेडी मूवमेंट जो है वो तो खत्म होगा, इतना शार्पली राइज और नहीं हो रहा, तो इधर से जो होगा मार्केट फॉल करेगा। तो इधर मैं एग्रेसिव नहीं, मैं थोड़ा डिफेंसिव एंट्री ले सकता हूँ, पहले वो दिखा देता हूँ। तो इधर डिफेंसिव एंट्री यही होगा, ये फोर्थ का जो प्राइस है इसको जब ये ब्रेक करेगा तभी एक्चुअली आपको पोजीशन लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं ये जो लाइन इसको ब्रेक करने पर ही पोजीशन ले लेते हैं। तो उन लोगों के लिए मैं बोलना चाहूँगा elliott wave पे प्राइस, पैटर्न और टाइम का कॉन्सेप्ट होते हैं। तो इधर आपको जो प्राइस को जब ट्रेड करना है तो आपको पैटर्न समझ में आना चाहिए या फिर टाइम वाइज आपका समझ में आना चाहिए कहाँ तक जा सकता है, कितना देर तक चल सकते हैं, कोई ना कोई एक चीज़ तो समझ में आना पड़ेगा। तो इधर जो है, इधर हमको क्या दिख रहे हैं, ये फोर्थ वेव जो है ये एक्चुअली इधर से प्राइस फिर से ऊपर जाना चालू किया, तो इसलिए ये हमारे लिए एंट्री या बहुत एक इंपॉर्टेंट जोन है। लेकिन ये वाला जो लाइन है, ये लाइन को जब ये ब्रेक करेगा तभी हम एंट्री ले लेंगे, ऐसा अप्रोच बिल्कुल गलत है। वो हो जाएगा कोई दूसरा ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन, ये सब पैटर्न हो सकते हैं। लेकिन एक्चुअली अगर आप देखें as per Elliott wave theory, ये वाला जो प्राइस है, प्राइस को जब ये ब्रेक करेगा तभी आपको पोजीशन लेना है। ये मैं डिफेंसिव अप्रोच की बात बोल रहा हूँ। और ये वन मिनट पे आप लोग जो नए हैं एग्रेसिव अप्रोच लेने से अच्छा है कि डिफेंसिव अप्रोच ही आप अप्लाई करें। तो अभी जब ये लाइन को जब ये तोड़ेगा तभी जाकर मैं पोजीशन लेने का कोशिश करूंगा। तो चलिए अभी देखते हैं ये इस लाइन को कैसे तोड़ते हैं। अभी तोड़ दिया तो ये है लगभग 170 के आसपास, तो ये 170 के आसपास हमारा पोजीशन होना चाहिए जो हमने एंट्री ले चुका हूँ। अब ये मार्केट जब नीचे जा रहे हैं तो ये कितना नीचे जाएगा, क्या ये एक मिनट का चार्ट देखकर हम ये बता सकते हैं कि मार्केट जो है ये पूरा का पूरा घूम जाएगा, बहुत नीचे चला जाएगा, हज़ार पॉइंट गिर जाएगा, ऐसा तो नहीं कर सकते ना। और मार्केट पूरा दिन बुलिश ही दिख रहे हैं अभी के लिए। तो अभी हमारा जो अप्रोच होना चाहिए वो यही है कि अभी हम मार्केट का जो सेंटीमेंट है आज के लिए इंटरडे पे बुल सेंटीमेंट पे मार्केट चल रहे हैं, तो हम इसका जो उल्टी तरफ है, उल्टी तरफ हम हमारा पोजीशन बना रहे हैं, तो हमको बहुत सतर्क होना चाहिए जब ये कभी भी उल्टी तरफ घूम सकते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं, कोई पैटर्न तो देना पड़ेगा नॉर्मली, तो उसके बाद ही घूमना चाहिए। तो अभी ये नीचे आ रहे हैं, नीचे आ रहे हैं, तो ठीक है अभी तक आ रहे हैं। लेकिन देखिए इधर के आपको एक चीज़ देखना पड़ेगा, इधर जैसे शार्प मोमेंटम के बाद मोमेंटम इधर खत्म हो गया, फिर मार्केट घूमा, मतलब इधर से एक्चुअली ब्रेक लगाना चालू किया गाड़ी का, फिर धीरे धीरे ये एक्चुअली इधर से रिवर्स किया। तो सिमिलरली इधर भी अगर आप देखना चाहें तो इधर से एक शार्प फॉल हो रहा था, इधर से क्या किया गाड़ी का ब्रेक लगाना चालू कर दिया, अप डाउन अप डाउन करना है एक ही जगह पर, तो गाड़ी का एक्चुअली मोमेंटम जो है वो खत्म हो रहा है, मतलब ब्रेक लगाना शुरू कर दिए हैं। तो ऑब्वियसली इधर से डायरेक्ट या और एक लेग फॉल के बाद ऊपर जाएगा, अब इतना फॉल के बाद ऊपर जाएगा तो ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, सेम एक एंडिंग डायगोनल पैटर्न जो इधर बने हैं सेम चीज़ इधर बनेगा, बस अंतर यही है कि ये जो है थोड़ा बड़ा बने हैं और ये जो है ये आपका थोड़ा छोटा बन रहा है, और एक अंतर है ये बुल साइड पे बने हैं और ये बियर साइड पे बन रहे हैं, बस यही अंतर है और कुछ खास नहीं। तो मार्केट पे पैटर्न मैटर करते हैं और प्राइस तो प्राइस दिख रहे हैं तो पैटर्न वही हमको दिख रहे हैं, तो उसको हम ट्रेड कर सकते हैं।
तो देखिए अभी ये क्या कर रहे हैं, क्या इधर से डायरेक्ट जाएगा या फिर एक लेग गिरने के बाद ऊपर जाएगा। देखिए तो अभी बात यह है कि हमारे लिए सब उसकी ये अगर first wave, second wave, third, fourth, fifth है, तो ये फोर्थ के बाद से जब ये मतलब फोर्थ को इसने ब्रिज कर दिया, इसके ऊपर चला जाएगा, तभी हमारा पोजीशन होना चाहिए। जो मैंने इधर अप्रोच किया था ये अप्रोच सेम ही होना चाहिए। पैटर्न का ट्रेड जो होते हैं वो हर पैटर्न के लिए चाहे कोई भी टाइम फ्रेम पे करे, मंथली, वीकली या एक मिनट या एक सेकेंड, एक ही होते हैं उसका एंट्री का स्टाइल। तो हम इधर से बाई करेंगे और फिर जो है स्टॉप लॉस इधर रखेंगे, इसके बाद इसको ऊपर जाने देंगे। अब ये ऊपर जाएगा तो अच्छी बात है। तो चलिए देखते हैं कि एक्चुअली ये होता क्या है। तो ये जो है ये अभी इधर से थोड़ा अप डाउन कर रहे हैं, ये अभी ऊपर गया, ब्रेकआउट दिया हमारा, इससे ब्रेकआउट दिया। अभी शार्प जब जा रहे हैं शार्प मोमेंटम पे हमको बुक करने का जरूरत नहीं, कुछ बुक करेंगे तो इधर बुक कर लेंगे twenty percent of my position. लेकिन ये जो है ये इधर से ऊपर जाएगा तो क्या इसके बाद जरूरी नहीं कि ये शार्पली नीचे चले आए, ये हो सकती है वन के बाद टू बना रहा है, फिर थ्री फोर फाइव बना रहेगा, तो वो भी एक बात है। दूसरा बात यह है कि इंटरडे पे ये बुलिश सेंटीमेंट पे है, तो ओबियसली बुल साइड पे हमारा ज़्यादा पैसा जब बांध सकते तो पहले से बुक हम नहीं करेंगे। तो इसके अंदर हमको पाँच सब वेव जो है मैक्सिमम अगर आप देखना चाहेंगे तो कुछ इस तरीके से ये जो है one two three four five शायद ऐसा कुछ हो सकते हैं जो मुझे लग रहे हैं, और टू के अंदर ये ए बी सी ऐसा कुछ करने का कोशिश शायद कर रहे हैं। तो चलिए अभी एक्चुअली इसको पकड़ने का कोशिश करते हैं, क्योंकि ये जो मुझे लग रहा है वो वन बने हैं, फिर ये टू बन रहा होगा, फिर ये ऊपर जाने का कोशिश कर रहा होगा। चलिए देखते हैं, ये अभी जब ऊपर जा रहे हैं मतलब इस वन से ऊपर चला गया तो थ्री जो होते हैं वो थ्री बनेगा, तो वो मोस्टली वो वन से ऊपर उसका जाना ही पड़ते हैं। तो ये ऊपर जा रहे हैं और वो भी शार्प मोमेंटम के बाद साथ, तो ओबियसली अभी जो है हमको बुक करने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन इधर तक आपको दिख रहा होगा ये इधर से अगर वन है टू है, मतलब ये एक्चुअली एक दो है, तो इधर तक शायद हो सकते हैं। हमारा थर्ड हो गया, थर्ड के अंदर ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच सब वेव हो गया, देन ये फोर्थ वेव हो गया, एंड देन फिफ्थ के लिए शायद ये ऊपर जाने का कोशिश कर रहा होगा। एंड देन हम इधर हमारा जो है नाइन्टी परसेंट या एट्टी परसेंट पोजीशन, या फिर हो सके तो पूरा का पूरा पोजीशन ही बुक करना चाहेंगे। अब इसके बाद ये राइज देगा कि फॉल देगा ये हमारे लिए मैटर नहीं है, हर एक स्विंग को हर एक पॉइंट को आप ट्रेड नहीं कर सकते, ठीक है। इधर कुछ रूल होता है, तो इधर जो है एक पैटर्न दिखा, प्राइस इसको ब्रेक किया तभी हमने लिया, तो इधर प्राइस प्लस पैटर्न पैटर्न आया, इधर भी प्राइस प्लस पैटर्न आया, तो तभी जाकर इधर भी हम पोजीशन लिए थे। इधर हम 40 टू 50 पॉइंट कैप्चर कर सकते थे इंटरडे पे डाउन साइड पे, और अप साइड पे ये जो जगह था ये लगभग था 16,140 के आसपास। तो इधर से अभी तक जो है 16,217, मतलब ऑलमोस्ट 70 टू 80 परसेंट पॉइंट हम ले पा रहे हैं। तो इधर 40 50 और इधर 70 टू 80 पॉइंट अगर हम ले पा रहे हैं तो एक दिन पे हम 110 से 120 पॉइंट एक्चुअली कैप्चर कर चुके हैं। और इसके बाद ये और ऊपर जा सकते हैं, लेकिन हमको वो लालची नहीं बनना है, हमको इधर ही बुक कर लेना है, ठीक है। ये जो मुझे अभी के लिए लग रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये एक्चुअली होता क्या है।
ये देखिए अभी जो है ये फिफ्थ किया, फिफ्थ के बाद ये नीचे आ रहे हैं एंड then ये नीचे डायरेक्टली जाएगा या ऊपर जाएगा I don't know, मुझे देख भी नहीं रहा कि पता भी नहीं है कि ये कोई पैटर्न बन रहा है कि नहीं बन रहा है। बन जाने के बाद मुझे शायद दिख जाएगा, लेकिन अभी के लिए मुझे पता भी नहीं है और इधर तक मुझे पता भी नहीं क्या है। मैं इधर ही जो बुक करना था बुक कर चुका हूँ, आज के लिए 110-20 पॉइंट मैं बुक कर चुका हूँ। इसके बाद जो है ये एक्चुअली क्या करेगा, ऐसा अप डाउन करेगा या डाउन चला जाएगा, बहुत अप चला जाएगा, ये I don't know. तो इसीलिए मैं जो था इधर ही बुक कर चुका हूँ और उसके बाद इधर एक्चुअली मैं पोजीशन नहीं ले रहा हूँ। तो ये जा रहे हैं तो जाने दीजिए, क्योंकि पर डे नॉर्मली nifty 400-500 पॉइंट का राइज या फॉल नहीं देता, तो हमारा एक्सपेक्टेशन वो होना चाहिए जो पर डे होते हैं, उस हिसाब से मैं इधर ही बुक करूंगा। उसके बाद ये जो जगह है इधर ना मुझे कोई पैटर्न नज़र आ रहा है ना कोई प्राइस नज़र आ रहा है, तो इस हिसाब से मैं इधर पोजीशन नहीं लूँगा। अगर कोई लेना चाहेगा, अगर कोई लेना चाहेंगे तो हो सकता है उनको अभी लगे, हो जाने के बाद लगे कि इधर अगर पोजीशन ले पाते तो इतना बड़ा राइज ले पाते, लेकिन अभी के लिए मुझे जो दिख रहा है इधर कुछ खास पैटर्न नहीं बन रहा था, तो इसीलिए मैं जब इधर कैप्चर कर चुका हूँ, इधर से इधर तक और इधर से इधर तक पोजीशन जब हम कैप्चर कर चुके हैं, इसके बाद ये जो भी राइज हो रहा है होने दीजिए, इसको एक्चुअली हमको देखना भी नहीं है। आपको अगर ये बार बार खोल के देखेंगे ना, कंप्यूटर ऑफ नहीं कर देंगे तो ओबियसली आपका जो साइकोलॉजी है वो बिगड़ेगा। इसीलिए हमको जो लग रहा है ये वाला राइस जो हम नहीं ले पाए वो नहीं ले पाए, ठीक है। इधर प्राइस पैटर्न का काम था, इधर भी प्राइस पैटर्न का काम था, इसलिए हमने ये 110-20 पॉइंट का राइस इंटरडे पे ले पाए हैं। तो अभी चलिए थोड़ा ओपन इंटरेस्ट पे देखते हैं। ओपन इंटरेस्ट का डाटा ये बोल रहा है, ये ऊपर की तरफ 17,000 का जो कॉल है और नीचे की तरफ 16,000 का जो पुट है, इस दोनों पे बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट आ रहे हैं। तो दोबारा जो स्मार्ट मनी है वो 16,000 से सत्रह, 17,000 के बीच में ही ये वीक खत्म होगा, ये सोचकर वो लोग अपना पोजीशन बना रहे हैं। और ये जो पीसीआर मतलब पुट टू कॉल रेशियो है, ये भी बहुत कुछ खास नहीं है, ये भी 1.01 मतलब 1 के आसपास है, मतलब पुट और कॉल जो है आपस में लगभग समान है। तो ओवरऑल मार्केट जो है थोड़ा न्यूट्रल रहने का कोशिश कर रहे हैं, ये मुझे अभी के लिए लग रहा है फॉर ट्वेंटी सिक्स मई का। तो अभी एक सवाल आता है, nifty जो है इधर से अगर जेड इधर खत्म करे या एक फॉल के बाद खत्म करे तो उसके बाद क्या मार्केट इधर से बहुत हाई ऑल टाइम हाई के लिए चला जाएगा कि नहीं? इसके लिए मैं दो चीज़ का सहारा लूंगा। एक है यूएसडी आईएनआर, इधर जो यूएसडी आईएनआर ये ऊपर जा रहा है, मतलब हमारा जो रुपी का वैल्यू डॉलर के मामले में घट रहे हैं, ये जितना ऊपर जा रहा है उसका मतलब यही होता है हमारा रुपी वीक हो रहा है। तो हमारा रुपी अगर वीक हो रहा है तो हमारे लिए क्या अच्छा न्यूज़ है? हमारा मार्केट के लिए ओबियसली नहीं, सिर्फ हमारा जो आईटी सेक्टर है उसके लिए थोड़ा अच्छा न्यूज़ हो सकते हैं, लेकिन बाकी जो सेक्टर है उसके लिए कुछ खास अच्छा नहीं है। और ये जो है आपका नैस्डैक कंपोजिट, इधर जो है मुझे लग रहा है ए बी के बाद ये सी वेव जो है ये अभी तक कंप्लीट हो चुके हैं, जो अभी के लिए मुझे दिख रहे हैं। तो इस हिसाब से ये थोड़ा इधर से ऊपर जाने का कोशिश कर सकते हैं। तो हमारा nifty पे एक फॉल के बाद भी सही, लेकिन ऊपर जाए करने का कोशिश nifty भी या bank nifty जो भी बोले वो भी करेगा। तो मुझे जो लग रहा है इस पे अगर ए बी सी हो रहा है तो हमारा nifty पर भी कोई ना कोई एक वेव पे, चाहे एक्स हो वाई हो जेड हो, खत्म होने के बाद वो भी ऊपर जाने का कोशिश करेगा। तो अभी के लिए मेरा एक्सपेक्टेशन है कि nifty जो है इधर से मैक्सिमम एक फॉल देगा, लेकिन उसके बाद भी ये थोड़ा ऊपर जाने का कोशिश करेगा और फिर जो ये कौन सी करेक्टिव पैटर्न का राइज देगा और फिर कहाँ से नीचे आएगा ये हम तब जाकर डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको टाइम वाइज या मंथली टाइम फ्रेम पर भी इस सबको देखना है तो हमारा जो पिछला दो तीन वीडियो है उसका मैं लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे रहा हूँ, उधर आप लोग काइंडली जाकर देख सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.